जैहीन साथियो साथियो अभी के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं टॉप 20 सेलेक्टेट कोश्चन पर रेलिवे एक जांट 2024 के लिए सेट नमबर 41 साथियो सेट नमबर 41 को हम लोग इस निये देखने वाले हैं क्योंकि हम लोग ने सेट नमबर 40 तक टोटल पहले कंप्लेट कर लिया है जो भी केंजरेश चानल पर हमारे नहें आए हुए हैं हम उनसे बतलाना चाहेंगे कि भाई हम आप लोग को ऐसे प्रैक्टिस सेट रो जाना पर आप्त करवाते हैं जो कि रेल्वे के प्रिवियस येल में बार बार पूछे गए कोश्चन रहते हैं जैसे आप लोग एक्जांपल के दौर पर ये पहला नमबर ही कोश्चन ले लिजे ये देखिए आप लोग का ग्रूप D में कोश्चन पूछा हुआ कोश्चन है तो ठीक ऐसे ही हम आप लोग को सेलेक्टेड कोश्चन कराते हैं जो कि प्रिवियस येल में बार बार पूछे गए कोश्चन सो और उसके साथ साथ हम इसमें कुछ कोश्चन आप लोग के TCS का भी डालते हैं TCS का कोश्चन हम क्यों डालते हैं क्योंकि भाई इस बार भी आप लोग का जो रेलिवे की एक्जाम है वो TCS ही कंड़क्ट कराने वाली है इसी दिया हम आप लोग के इस प्रैक्टिस सेट में कुछ कोस्टन TCS का भी डालते हैं तो जो भी करेंजेस पहले के क्लासेस को वाच करना चाहते हैं यानि कि सेट नमब सेट देखेंगे और अगर आप लोग को डिस्क्रिप्प्टिन नहीं मालूम है वहत सबीरिस्व अपर तो पलेस्ट पर आप लोग जैसे ही क्लिक करते हैं और स्क्रोल करिएगा तो सबसे पहले आप लोग को जो है उपर वाला पलेस्ट इणस मिए है bit number का कोशन आप लोग यहां फर bien देखिए आप लोग को दिखला दे तो टोटल यहां पर 40 हम पहले प्रैक्टिसेट करा दिया हैं साथी को 40 में अगर आप लोग और एक प्रैक्टिसेट में टोटल 20 कोश्चन यहां पर डाले गए हैं तो भाई अगर आप लोग जोड़िएगा तो 40 इंटू 20 अगर हम लोग कर लेते हैं तो आप लोग का भईया यहां पर कितना हो गया देखिए यहां पर हो गया आठ सो कोश्चन हम आप लोग को यहां पर कंप्लीट करवा चुके हैं जो की प्रिवियस एर में बार बर पूछे कोश्चन है तो साथ आप लोग इस क्लास को जाकर कर जरूर से जरूर वाच कर लिजिएगा अगर आप लोग अभी तक बाच नहीं किये हैं और नये कंद्रेश है तो चलिए अभी के सेशन को स्टार्ट करते हैं बीना किसी देरी के हम लोग का पहला नमबर कोश्चन है वह ह एक सेट में हम आप लोग को जो है एस डावलू देते हैं जिसका सभी केंद्रेश को जवाब देना रहता है तो इसका जो है राइट एंसर हो जाएगा हमारे शोटे भाई हो देखिए सबसे पहले पढ़ने जिए अमने के अधार पर कौन सा सही पुछ रहा है न तो उपर से पढ़िए तब समझ में आएगा लाल लिटमस को निला कर देता है नहीं ये गलत होगा जलिये और घूली हुई इस्तिती में विदूत का संचालन करता है नहीं ये भी गलत होगा ओश का जलिये माध्यम में पेस करता है पिगली हुई इस्तिती में नहीं गलत होगा या फिर निश्प्रभावी करण दरसाता है हाँ भये ये सही हो जाएगा ठीक है option number D आप लोग का right answer हो जाएगा पूछ रहा था कि अमले के अधार पर कौन सा सही है तो निश्प्रभावी करण दरसाता है ध्यान रखेगा साथियो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने second number question को तो अब लोग का second number question है वो क्या करा है उसे देख लेते हैं करा है कि मानो कान के किस भाग में मानो कान के किस भाग में प्राप्त ध्वनी के अनुसार कमपन होता है तो बतला रहा है आप लोग को साथियो ये जे ही में question पूछा हुआ था श्रोण तंत्रिका में, हैमर में, कंड़ पाली में या फिर कंड़ पटली जिली में तो साथिव आप लोग फटा फटा अपना राइट एंसर दे दीजिए और यह जितने विए हम अभी कोश्चन करा रहे हैं भया अप लोग के ध्वणी से का हम यह कलास ले रहे हैं ध्वणी के यह सेकर्ड कलास है इसके बाद और एक कलास लेंगे यानि कि ध्वणी पर हम थ्री कलास लेने वाले हैं क्योंकि ध्वणी से बहुत ज़्यादा कॉश्चन पूषता है शाथिव इसका आप लोग का राइट एंसर हो जगा भईया, देखें, कन पटे ही जिल्ली में, ठीक है, ओप्सन नमबर D, राइट एंसर हो जगा, मानो काम के किस भाग में प्राप्त ध्वनी के अनुसार कमपन होती है, तो कन पटे ही जिल्ली में, चलिए, आगे बढ़ते हैं, आप ल अधिक बार सुना जा सकता है, ये देखें, गुरूप D में भी पूछा हुआ था, सेम एक ही साल में भीजा, गुरूप D में भी डाल दिये था, ये कोशन, और ELP टेकनीशेर में भी डाला था, आप लोग देखें, तो इसका राइट एंसर आप लोग बतलाईए, देखें, ये हम आप लोगों को चारव ओप्सन दिखला दे रहे हैं, आसे स्क्रोल कर लिये जाए, हाँ चलिए, लगातार या एका निकात, डैस के कारण, प्रतिध होनियों को एक से अधिक बार सुना जा सकता है, बतलाईए, बिरलन के कारण, परवर्तन के कारण, भी वर्तन के चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं अपने फोर नमर कोश्चन को फोर नमर जो कुश्चन है वो हम लोगा क्या करता है करा है कि एक सितार में किस परकार के ध्वनी तरंगे उत्पन्ने होती हैं तो देखें आप लोग का आरो यारो का ये कुश्चन है ठीक है प्रगामी अनुदेधर या फिर आप प्रगामे एवं अनुप्रस्त तो आप लोग सात्यों राइट एंसर बतला ये एक सितार में किस प्रकार के ध्वनी तरंगे उत्पन्ने होती हैं तो हम आप लोग को बतला दे हैं हमाल छोटे फाई एक सितार की अगर यहां पर बात करता है और प देखें यह भी कोशन आप लोगा कर रहा है एक ध्वानिक अनुनाद यानि कि प्रति ध्वनी जो कंपन में होने पर नियम स्वर्मान पर गुझता है तो यह आप लोग का ग्रूप डी का कोशन ने साथ हो इसका राइट एंसर आप फटा पट देजिए और हां बतला दे हमा हमसे प्रति ने चाइनल पर हम आप लोगों के लिए एक जैसे जिस प्रकार का अप्रयाइब आप धाइद आप लोग ने जो भी कोश्टन बन सकते हैं वैसे कोश्टन कहामेगा आप लोग Volks में देखेगा इस PDF में और इस PDF में कैसे question डाले गए हैं तो साथ वो इस परकार के question डाले गए हैं जैसे कि TCS pattern पर धायित हो गया उसके साथ जो previous year में question पुछे गया है उसी pattern को देखते हुए आप लोग के नए question कैसे बन सकते हैं उस परकार के question जो है इस PDF में डाले गए हैं और इस PDF में अगर आप लोग देखेगा तो टोटल जो है चाहाजार प्लस question देखने को भी लेंगे जिसका मूल ले साथ यो आप लोग को वर्न ले फोर्टी रुपे जो है पे करना होगा यानि कि एक रुपे में आप लोगों को यहां पर सो question जो है एवेलेबल कराया जा रहा है तो भाईया आप लोगों के लिए students के लिए हमें especially इसलिए बनाए है और ज्यादा मूल ले भी नहीं रखे हैं सिर्फ ऐसा ही हम आप लोगों के लिए मूल ले रखे हैं जो कि एक type जो है हमारे से खर्चा लिया है इस question को जो है type करने में तो अगर आप लोग इस पीडियो को भाई करना चाहते हैं तो आप लोग के लिए एक नंबर देज रहे हैं आप लोग इस नंबर पर क्रोड़क्ट करके इस पीडियो को भाई कर सकते हैं जो कि आप लोगों के लिए सेटेट कोशन तो चलिए साथ है अब लोग आगे बढ़ जाते हैं अपनों को पर करते हैं आपने जो है कौन से कोश्चन देख लेते हैं तो फाइफ नमबर जो कोश्चन है वह हम लोग क्या कह रहता है साथ हूं एक ध्वनिक अनुनात प्रतिध्वनी है जो कंपन में होने पर नियम स्वार प्रतिध्वनी को कम करने के लिए और्टिटोरियम की छटो और फिर दिवारों को किस से ढखा जाता है देखें प्रतिध्वनी को कम करने के लिए प्रतिध्वनी को कम करने के लिए और प्रतिध्वनी को कम करने के लिए और फाइवर बोड हो जाएगा चलिए और पर किस से ढखा जाता है यह पूछ रहा है तो फाइवर बोड से ढखा जाता है ध्यान रखेंगा और बढ़ते हैं अब लोग देखतें अपने से नंबर को जो की आज का आप आप लोगों का होमबर करने वाला है साथ यानि कि सिवे नंबर कोश्चन आज आप लोगों के लिए इस डावलो के दौर पर दिया जा रहा है भाई जितने भी करिंडेश्टी सेशन को वाच कर रहे हैं आप सभी भाई को इसका राइट एंसर जो है कॉमेट सेक्शन में बत सकती है तो बतला यह साथ वे जो मनुष्यों के द्वारा सुनी जा सकती है 50 यहां पर 500 था 500 था था यहां पर पांसो हट था यहां पर पचास हट तो यह आप लोगों का एलपी टेगनीश्यन का कॉश्चन दा साथ यह 2018 था देख रहे हैं भी यह 2018 से कुश्चन था तो इसका सब्सक्राइब कर रहे हैं कि कंपन कर रही वस्तु का कंपन कर रही वस्तु का समयांतराल 0.4 सेकंड 0.4 सेकंड है तो तरंग की अविर्थी जो है वह बैस होगी तो देखे दोस्ति यहां पर तरंग की अविर्थी पूछ रहा है तो अविर्थी अविर्थी इसक्वेल्टू क्या हो जाएगा तो देखे भी या अविर्थी यानिकी इसक्वेल्टू क्य जीरो फोर दिया हुआ है तो अगर हम लोग इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे तो देखिए वन हो जाएगा वन तो हो गया उपर और नीचे में हम लोग डाल दिये फोर और इस अर्थ जीरो अटाएं तो इधर आगया भिया मुल्टिप्लाई में टेन इसको हम लोग अगर सॉल् पर यहां पर आ रहा है तो 25 हर्ट आप लोग का यहां पर राइट एंस रो जाएगा ऑप्शन नमबर भी ठीक है यह भी आप लोग का 2018 में पूछा हुआ था कोश्चन साथी को चलिए आगे बढ़ते हुआ आपने कोश्चन नमबर 9 को कोश्चन 9 को क्या करता है इसे देख लिए जाए कि जब किसी वस्तु की चाल धौने की चाल से अधिक हो जाती है तो इसे डैस चाल पर यात्रा करना कहा जाता है बतला यह साते हो क्या यहां पहुझा जाएगा कहा जाता है यह आप लोग का जीए क्या कोश्चन पूछाओगा कोश्चन है चाती हो तो 2019 से तीक है देखिए अप्सरोय प्राश्रोय या फिर प्राध्वानिक या फिर ध्वानिक तो राइट एंसर आप सभी भाई जो है फट और लास्ट भी जो है दोनों को मैच करिए और मैच करके आप लोग कॉमेंट सेक्शन में जरूर बतलाईए कि आप लोग का तोटल आप लोग का कितना सही हुआ है ठीक है तोटल अगर आप लोग मालीज़े बीस कोस्टन को जो है कंप्लेट के तो बीस में आगर 18 से हो ता 18 चारा बतलाई है दस सही गए तो दस बताई जितना सही हुआ है आप लोग कॉमेंट सेक्षिन में जरूरू बतलाएगा कि आप लोगा कितना सही हुआ ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं अपने इस से उत्पादित होती है बतलाई यहां पर डैस के जगए पर कौन भर रहेगा किसके द्वारा वोकल कार्ट से उत्पादित होती है तो यह भी कोश्चन 2018 का कोश्चन है साथ यो बहुत कोश्चन है द्वानी से हम आप लोग को प्यार पर बतला रहे हैं तो द्वानी से जितना वे question मिलता है जरूर complete कर दीजेगा तो देखे इसका आप लोगा right answer हो जगा साथ कंपन क्या होगा कंपन option number one right answer कंपन देखे मनुष्य की आवाज की धौनी जो है वो कंपन के द्वारा यहां पर क्या होगा कंपन होगा कंपन के द्वारा vocal card से उत्पादित होती है option option number a right answer चलिए आगे बढ़ते पर लोग कोभर करते हैं अपने 11 नंबर कुष्चन को 11 नंबर जो question है वो हम लोगा क्या काता है करा है कि निमने लिखित में से कौन सा कथन कौन सा कथन जो है धौनी और परकास्त रंगों के बारे में सही है देखे यहां पर सही बतलाना यानि कि इन चार option में से जो है एक option आप लोग का जो है सही है और तीन option कलत है यह ग्रूप D का question है 2018 का तो चले भिया अगर जो है फटा फट जो है step by step पढ़ दिया जाए option को तो नहीं समझ में आएगा कर रहा था धौनी तरंग जो है अनुपरस्त तरंग होती है लेकिन पर है यह ईसन है यह अनुपरस्ट तरंग होती है यह सही है यह अपलों का यह रहा है यह बारे में सब्सक्रा, और सब्सक्रा, यह बहारता जो है?. जब डैसो बतला ये साथी हो ध्वानी का प्रशारण तभी संभव है जब डैसो तभी ये तब क्या हो निवार्थ हो अपरवर्तन हो परावर्तन हो या फिर माध्यम हो तो सभी भाई जो है इसका फटाफ़ राइट एंसर बतला जी ये एलपी टिकनीशन का ये कोर्शन है साथ जो 2018 का तो इसका सई अंतर हो जगा आप लोगा निवार्त नहीं होगा अपरवर्तन नहीं होगा परावर्तन नहीं होगा माध्यम होगा और दी राइट एंसर माध्यम ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं अपने 30 नंबर कोर विर्लन अनुनाग या फित शंविर्लन ये भी आप लोगा 2018 का कोर्शन भया एलपी टेकनीशन का तो इसका जो है राइट एंसर हो जागा साथ हो दोलन तो नहीं होगा विर्लन भी नहीं होगा अनुनाग भी नहीं होगा तो यहाँ पर संपीडन हो जाएगा ऑप्शन फोटी नमबर कुश्चन को तात्यों जो भी करणिक्ष अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किये हैं आप लोग से आगड़ा है प्लेज वीडियो को सेयर कर दिजिए और चैनल पर अगर नहीं वीजिट किये हैं तो चैनल को सब्स्क्राइब करके बेरेकन जरूरत बाद आद आठीक चोड़ी भाइग चलिए फोटे नमबर कोशेग मोगा रहा है ध्वानी सबसे तिर्वे-गती से निम्न में से किस माध्यम में घमन करती है तो साथ इसका राइब जो एंसर हो जागा पूछ रहे था कुछन हम लोगा ध्वानी सबसे तिर्वे-गती निम्न में से किस माध्यम में गमन करती है तो देखे किस माध्यम में पूछ रहा है तो यहां पर निर्वात में तो नहीं होगा भी या गैस में भी नहीं होगा ठोस में ओप्सन नुबर C राइट एंसर ठोस अगे बढ़ते हैं कोवर करते हैं 50 नंबर कुश्चन 50 नंबर जो कुश्चन है उम लोका का रहा है डाइस तरंगे डाइस तरंगे चमगादर को किसको भीया चमगादर को उनके रास्ते में आने वाली बधाओं का पता लागाने मदद कर बिलती है तो कौन सी वह तरंग है उसका लोगों को बत्ला ना तो साथ इसका राइंट एंसर आपने सिधिन लिए तो नहीं होगा अतिप्राध्वनिक भी नहीं होगा यह यहां अश्लस हो जाएगा आपने सिख्टी करते हैं अपने 60 नंबर को बस अब हम लोगा बस चार कोश्चन बचा हुआ है जो कि सेलेक्टेट कोश्चन 41 में का आप लोग का कोश्चन है तो यह कोश्चन है आप लोग का 25 तीग्री सेल्शियस पर निमने लिखित में से ध्वानी का वेग जो है यह अधिकतम होता है बतला तो इस टील नहीं लोहा नहीं पीतल नहीं अधिकतम जो है अल्योंबूनियम में होता है आप सनमर डी सही अंसरों का चली आगे बढ़ते हैं अब हम लोग कोवर करते हैं अपने 70 नंबर कोश्चन को तो 70 नंबर जो कोश्चन है वो का रहा है मनुस्थ से बहुत उची मनुस होगा यहाँ पर आप लोगा कितना डेसिबल होगा तो देखें यहाँ पर हो जाएगा आप लोगा 100 डेसिबल तो नहीं 80 डेसिबल हो जाएगा ऑप्शन अबर भी राइट एंसरों होगा 80 डेसिबल ठीक है मनुस्य बहुत उची ध्वानी यह कोश्चन भीवी आई है सबसे से पहले तो इसको आप लोग ध्यान लखें यह कोश्चनि इस बर आप लोग की आने की संभावन से मनुस्य बहुत उची ध्वानी सहन नहीं कर सकता है वह उच्छतम ध्वानी अस्तर क्या है जो मनुस्य सहन कर सकता है तो फ्र स्कारता हैrainला Morgen डेसिबल हैं पर आप लृण नहीं पूछ रहा है यह भी आप लोग का ग्रूप डी का 2018 का कुश्चन है हमारे चोटे भाईयों तो इसका जो है आप लोग का राइट एंसर हो जागा देखें क्या का रहा है डैस अवरिती ठीक है कितना हट जा अवरिती मनुस्यों के लिए श्रव्य नहीं है तो यहां पर 22 1000 हर्ट होगा ऑप्शन नमर भी राइट है चलिए आगे बढ़ते हैं देखें अपने 90 नमर कोश्चन को 90 नमर जो कोश्चन है कर रहा है और श्रव्य और श्रव्य या इंफ्रा सोनिक तरंग्य की अवरिती जो है वह डैस बतला यह साथ यह आप श्रव्य या फिर इंफ्रा सोनिक तरंग्य की अवरिती जैस है तो बताए क्या हो जाएगा विस हर्ट से अधिक है क्या नहीं बीस हर्ट और फिर 2000 हर्ट के बीच में क्या नहीं बीस हर्ट चे कम है हाँ बीस हर्ट से कम होगा ऑप्शन नमर सी राइट एंच लोगह चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं आज का हम लोग last question question number 20 को साथ हो question number 20 देखने से पहले जो भी करने चैनल पर नहीं है प्लीज आपको से निवेदाने चोटे भाई वीडियो को सेर करना ना भूलिए प्लीज आपको से निवेदाने लिग्वेस्ट है हमारे चोटे भाई हो वीड जीत ऑनलाइन श्टडी पर आप वीडियो को वाच कर रहे हैं और आप लोग से निवेदाने प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें जाना आप लोगों को से प्रैक्रिस चेट के साथ साथ हम आप लोगों को साथ जॉब से अपडेट्स भी देते हैं जैसे जॉब आते हैं न पुर्जा की मात्रा को क्या कहा जाता है तिर्वता नोन पी या फिर संगीत तो साथ यहां पर क्या हो जाएगा तिर्वता कहा जाता है और सब्सक्राइब कर लिया कल के क्लास में लोग देखेंगे सेट नमबर 42 को अगर दोस्त हमारे दोबार दीगर जो भी सेशन है नहीं जयाकारिक साथ जय हिंद जय भारत